Hello students, welcome to U P C S S Tally series का ये लेक्चर नंबर टेन है और पिछले वीडियो में हमने टैली का ओवरव्यू देखा था, जिसमें कंपनी बनाना, लेज़र बनाना, ये सारी चीज़ें हम देख चुके थे। मतलब छोटी बड़ी जो भी चीज़ें थी वो हम टैली में कल देख चुके थे, यानी पिछले लेक्चर में देख चुके हैं। जनरल एंट्री भी हमने कुछ की थी एक दो एग्जाम्पल के लिए, ताकि अब जब हम प्रोजेक्ट पर काम करेंगे तो कोई प्रॉब्लम ना हो। तो प्रोजेक्ट है जो है ये आपने हमारी website U P C S S YouTube dot com से डाउनलोड कर लिया होगा और आज हम इस प्रोजेक्ट पर ही काम करेंगे। तो अभी तक हम जो जनरल एंट्री देख रहे थे वो बस हमने समझाने के लिए जनरल एंट्री ली थी और अब हम काम करेंगे रियल प्रोजेक्ट पर, जिसका जो फाइनेंशियल ईयर है वो एक अप्रैल दो हज़ार सोलह से स्टार्ट होता है। तो ये कंप्लीट हम पहले एक एक करके इन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे कॉपी पर और उसके बाद में इनकी हम टैली में एंट्री भी करेंगे। तो चलिए सबसे पहले तो हम टैली में कंपनी क्रिएट कर लेते हैं। कंपनी कैसे क्रिएट करते हैं ये सारी चीज़ें हम कल बता चुके हैं। टैली सॉफ्टवेयर को इंटरनेट से डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे करना ये भी हम पिछले लेक्चर में बता चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो पिछले वीडियो देखें। तो यहाँ पर जब आप टैली ओपन करेंगे तो सबसे पहले तो आपको कंपनी बनानी है। कंपनी कैसे बनानी है आपको पता होगा, क्रिएट कंपनी में जाना है और यहाँ से आप कंपनी बना लेंगे। तो यहाँ पर हम कंपनी का नेम दे देते हैं कोई भी। जैसे यहाँ पर हमने कंपनी का जो नेम दे दिया है वो दे दिया यहाँ पर U P C I S S capital letter में, या आप किसी भी लेटर में कोई भी नाम दे सकते हैं। फिलहाल हमने यहाँ पर U P C I S S लिया है नेम, और मेलिंग नेम में यहाँ पर हम चाहें तो यही रखें या फिर कुछ और भी कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर मेलिंग नेम में सेम नेम रखते हैं। एड्रेस ब्लैंक छोड़ देते हैं, कंट्री इंडिया और स्टेट यहाँ पर हम उत्तर प्रदेश सेट कर लेते हैं। और बाकी जो चीज़ें हैं वो हमें कुछ नहीं करना, बस एंटर एंटर करते चले जाना है। बस यहाँ पर आपको फाइनेंशियल ईयर चेंज करना है, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर जो हमारा प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग है वो क्या है, first April two thousand sixteen, ये इस तरह से I think समझ गए होंगे। और यहाँ पर बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम की जो डेट है वो क्या है, वो भी first April two thousand sixteen ही है। अगर आप प्रोजेक्ट देखेंगे तो यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर जो है वो भी एक अप्रैल दो हज़ार सोलह से स्टार्ट हो रहा है और जो पहली एंट्री है वो भी एक अप्रैल दो हज़ार सोलह पर ही है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये सारी चीज़ें सिक्योरिटी यहाँ पर हम नहीं लगाएंगे क्योंकि हम पासवर्ड जल्दी भूल जाते हैं। तो यहाँ पर पासवर्ड आप चाहें तो सेट कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम इसको छोड़ देते हैं और इसे फाइनली हम क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये हमारी जो कंपनी है वो क्रिएट हो चुकी है। कंपनी क्रिएट करना हमने पिछले वीडियो में बताया था। तो कल जब हमने कंपनी बनाई थी तो हमने दो कंपनियां बनाई थी। तो एक कमेंट आया था मुझे कि सर आपने दो कंपनी क्यों क्रिएट की थी। तो तो आपको बताना चाहेंगे, दो कंपनी हमने इसलिए बनाई थी ताकि एक कंपनी पे आपको हम एंट्री करना बता सकें और दूसरी कंपनी में हम एडिटिंग करना, डिलीट करना, ये सब बता सकें। तो हमने बस यूँ ही दो कंपनी बनाई थी। आपको सिर्फ एक कंपनी बनानी है और उसी कंपनी पर आपको ये पूरा कंप्लीट प्रोजेक्ट जो हम आज से पढ़ने वाले हैं ये सारी एंट्री आपको उसी एक ही कंपनी पर करनी है। बाकी आप कंपनी तो जितनी चाहें उतनी बना सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए यहाँ पर हमने कंपनी बना ली है और कंपनी बनाने के बाद में अब इसको हम मिनिमाइज करते हैं और यहाँ पर हम पहले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है, मिस्टर श्याम वर्मा ने बिजनेस स्टार्ट किया है आठ लाख रुपए से। तो यहाँ पर डेबिट क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा कैश। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बिजनेस को पैसा जो है वो मिल रहा है, कितना, आठ लाख रुपए। और क्रेडिट में आपका क्या हो जाएगा, श्याम वर्मा हो जाएंगे। लेजर किसका बनेगा, लेजर आपका बनेगा श्याम वर्मा का, और अंडर किसके जाएंगे, अंडर जाएगा आपका कैपिटल अकाउंट। और वाउचर कौन सा होगा, वाउचर हो जाएगा आपका रिसिप्ट। ये हो गया। तो ये एंट्री हो गई, हमने यहाँ पर डेबिट क्रेडिट लेजर अंडर वाउचर निकाल लिए हैं। अब हम चलते हैं टैली पर और इसको टैली में एंट्री कैसे सॉल्व करते हैं ये देखते हैं। तो हमने कंपनी बना ली है और कंपनी बनाने के बाद आपको सीधे चले जाना है अकाउंटिंग वाउचर में। अकाउंटिंग वाउचर में जाने की जो शॉर्टकट की है वी है। आप कीबोर्ड से अगर we button भी प्रेस कर दे, कोई ज़रूरी नहीं कि यहाँ पर आके ही आपको we press करना। आप अगर अकाउंटिंग इन्फो में स्टार्टिंग में है और कीबोर्ड से आप जब we button press करेंगे तो आप डायरेक्टली अकाउंटिंग वाउचर आपके सामने इस तरह से ओपन हो जाएगा। और अगर आपके सामने यहाँ पर डेबिट क्रेडिट नहीं आ रहा है तो हमने पिछले वीडियो में बताया था कि आपको कीबोर्ड से एफ ट्वेल्व बटन प्रेस करना है और यहाँ पर use single entry mode option जो है ये यस होता है बाय डिफ़ॉल्ट, इसे आपको क्या करना है, नो करना है, जो हमने ऑलरेडी कर रखा है। और यूज़ क्रेडिट एंड डेबिट के सामने जो ये वाला ऑप्शन है ये नो होता है, जिसको हमने यस कर दिया। तो आपको दो ऑप्शन का ध्यान रखना है, इसे नो करना है और इसे यस करना है। और फाइनली एंटर एंटर करके आप नीचे यहाँ पर लास्ट में जा करके इसे एक्सेप्ट कर लेंगे और ये डेबिट क्रेडिट आपके सामने आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं, दोबारा इसलिए बता रहे हैं ताकि कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो डायरेक्ट इस वीडियो को देख रहे हैं, उनको मैं बताना चाहूँगा कि आप अगर टैली सीख रहे हैं तो आप बिल्कुल स्टार्टिंग से देखें, क्योंकि कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे भी हो सकते हैं जो पिछले वीडियो से रिलेट करते हों। हो सकता है कि हम इसमें आपको वो चीज़ बताएँ और आपके समझ में ना आए, इसलिए आप पहले पुराने वीडियो देखें, मतलब सीरियल वाइज देखें, स्टेप बाय स्टेप। चलिए इस एंट्री को करते हैं। तो इसमें सबसे पहले तो हम वाउचर सेट करेंगे। वाउचर यहाँ पर साथ में देखेंगे डेट क्या है, तो डेट ये फर्स्ट अप्रैल सेट है, कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ पर सबसे पहले हम वाउचर, तो वाउचर कौन सा है, रिसिप्ट है। रिसिप्ट वाउचर की शॉर्टकट की क्या है, एफ सिक्स है। यहाँ पर आप साइड में देखेंगे एफ सिक्स, तो यहाँ पर हम कीबोर्ड से एफ सिक्स प्रेस करते हैं, रिसिप्ट वाउचर लग चुका है। क्रेडिट में हमारा क्या है, श्याम वर्मा है। क्रेडिट में हमारे क्या है, श्याम वर्मा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, लेजर बनाएंगे श्याम वर्मा का, क्योंकि हमने बताया था कल क्रेडिट में डायरेक्ट आप श्याम वर्मा नहीं लिख सकते। तो लेजर बनाने के लिए आपको क्या करना है, लेजर बनाने के लिए यहाँ पर हमें अल्ट के साथ में सी बटन प्रेस करना है, यानी अल्टर सी। तो यहाँ पर हम अल्ट सी क्रिएट करेंगे तो ये क्रिएट हो जाएगा। और क्या क्रिएट होगा, लेजर। यहाँ पर हम श्याम वर्मा टाइप करेंगे, श्याम, और अंडर ये किसके जाएगा, अंडर कैपिटल अकाउंट के जाएगा, जो कि ऑलरेडी सेट है। तो यहाँ पर हम कैपिटल अकाउंट को सेलेक्ट कर लेंगे और फाइनली यहाँ पर हम इसे जा करके क्या कर लेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। लास्ट में एक्सेप्ट कर लेंगे तो ये लेजर बन जाएगा क्रेडिट में। और यहाँ पर इनका अमाउंट कितना होगा, आठ लाख रुपए। अमाउंट कितना होगा, आठ लाख रुपए। I think समझ गए होंगे। अब यहाँ पर एक चीज़ और आपको बता दें कि जैसे देखिए क्वेश्चन को जो हमने सॉल्व किया था तो यहाँ पर हमने पहले क्या लिखा था, डेबिट। डेबिट में क्या लिखा था, कैश। और यहाँ पर जब हमने टैली में एंट्री की तो सबसे पहले यहाँ पर क्या आ रहा है, क्रेडिट। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। टैली में जो सबसे पहले हम आपसे पूछ रहा है, क्रेडिट पूछ रहा है, तो आपको क्रेडिट डालना है। ये नहीं कि वो पहले क्रेडिट पूछ रहा है और आपने ऊपर वाला डाल दिया कैश। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। क्रेडिट अगर पहले टैली में पूछ रहा है तो आपको क्रेडिट डालना है, ठीक है। तो क्रेडिट श्याम वर्मा हो गए आठ लाख रुपए से। फिर एक बार यहाँ पर हम एंटर करेंगे, देखिए अभी अभी जो हमारा कर्सर है वो कहाँ पर ब्लिंक हो रहा है, डेबिट में ब्लिंक हो रहा है, ये देखिए। तो हमें क्या करना है, एक बार और एंटर करना है और उसके बाद यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे कैश। कभी कभी क्या होता है कि ध्यान नहीं देते हैं और कर्सर हमारा जो होता है वो यहीं पर होता है और यहीं पर हम सिर्फ यहाँ पर कोई भी बटन प्रेस कर देते हैं इस तरह से, तो ये एरर आ जाती है। देखिए ये देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एरर आ गई है। तो इसको कैसे सही करेंगे, कोई दिक्कत नहीं, आपको कीबोर्ड से बैक स्पेस बटन प्रेस करना है और वापस वहीं चले जाना है और एंटर करना है एक बार फिर से, और ये सही हो जाएगा। तो यहाँ पर डेबिट में क्या है, कैश जो कि पहले से बना हुआ है लेजर, इसका कैश सेलेक्ट कर लेंगे और ये फाइनली हम एंट्री क्या कर लेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे ये एक्सेप्ट मांग रहा है, ये देखिए। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एंटर एक बार और करेंगे और ये एंट्री हमारी जो है सेव हो चुकी है, यानी कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए अगली एंट्री को सॉल्व करते हैं और अगली एंट्री को चढ़ाते हैं। अगली एंट्री हमारी क्या है, अगले नंबर पर यहाँ पर क्या किया गया है, मिस्टर वर्मा जो है इन्होंने बैंक अकाउंट ओपन किया है और पाँच लाख रुपए उसमें जमा किए हैं। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर डेबिट क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगी आपकी बैंक। बैंक कौन सी है यहाँ पर, तो बैंक यहाँ पर हमारी है एस बी आई बैंक। तो आप चाहें तो एस बी आई का पूरा नाम भी लिख सकते हैं या फिर आप शॉर्ट में लिख सकते हैं, आप जो लिखेंगे वही हमेशा लिखेंगे। तो यहाँ पर हम शॉर्ट में एस बी आई बैंक कितना, पाँच लाख रुपए। और क्रेडिट आपका क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा कैश, क्योंकि कैश जाने वाला है। और लेजर आपका किसका बनेगा, तो लेजर आपका बन जाएगा एस बी आई बैंक का। और ये अंडर किसके जाएंगे, अंडर आपका ये जाएगा बैंक अकाउंट के, क्योंकि जो बैंक होती हैं वो बैंक अकाउंट में ही हमेशा जाती हैं। चलिए इस क्वेश्चन को फटाफट सॉल्व करते हैं। यहाँ पर भी एक चीज़ और छूट गई, क्या, वाउचर। वाउचर कौन सा होगा आपका, वाउचर हो जाएगा आपका कंट्रा। कंट्रा क्यों, क्योंकि कंट्रा वाउचर हम तभी यूज करते हैं जब बैंक से लेन देन करते हैं। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, बैंक में पैसा जमा कर रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम सेट करेंगे वाउचर। अब यहाँ पर आप इस एंट्री की जो डेट है वो देखेंगे, यहाँ पर हम दिखाएं आपको, तो ये दो तारीख है, मतलब बैंक में पैसा कब जमा किया गया, दो तारीख को। तो हमने बताया ना कि टैली में आप डेट नहीं चेंज कर सकते, इसलिए हम एक ही डेट पर सारी एंट्री कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी यहाँ पर हमारे पास जो डेट सेलेक्ट है वो एक अप्रैल ही है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम वाउचर सेट करेंगे, F four contra voucher. Credit में आपका क्या है, क्रेडिट में आपका है कैश, तो यहाँ पर हम कैश को सेलेक्ट कर लेंगे, कैश का लेजर पहले से बना है, कितना, पाँच लाख रुपए, और एंटर करेंगे। डेबिट में हमारा क्या हो जाएगा, डेबिट में हमारा हो जाएगा एस बी आई बैंक। तो एस बी आई बैंक का लेजर बनेगा, तो लेजर बनाने के लिए हमें अल्ट सी करना है, यानी अल्टर के साथ सी बटन प्रेस करना है। तो अब आप इसको अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि हम जितनी बार लेजर बनाएंगे आपको बार बार शॉर्ट की नहीं बताएंगे। तो यहाँ पर हम अल्टर सी करते हैं और लेजर बनाते हैं। एस बी आई बैंक का हमने लेजर बना दिया। यहाँ पर एस बी आई को हम कैपिटल लेटर करते हैं एस बी आई, और उसके बाद एंटर करेंगे। और यहाँ पर हम बैंक अकाउंट के अंदर रखेंगे इसको, तो बी बटन जैसे ही हम प्रेस करेंगे साइड में यहाँ पर लिस्ट ऑफ ग्रुप की लिस्ट आ जाएगी, जिसमें आपको बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है, बैंक अकाउंट्स। और यहाँ पर ये बैंक अकाउंट्स की डिटेल पूछ रहा है कि अकाउंट होल्डर नेम क्या है, एफ एस सी क्या है, ये सारी चीज़ें हमें क्या करनी है, ब्लैंक छोड़ देनी है, अभी हम हमें इससे मतलब नहीं है। और फाइनली हम क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। अभी आपको जब नॉर्मली जब हम सीख रहे हैं तो हमें लेज़र बनाते समय सिर्फ लेज़र नेम और अंडर से मतलब है, बाकी हमें अभी इससे मतलब नहीं है, इन ऑप्शनों से मतलब नहीं, क्योंकि हम यहाँ पर अभी रियल वर्क नहीं कर रहे, सीख रहे हैं। और रियल वर्क में कुछ ज़्यादा खास नहीं है। जब आपको रियल वर्क होगा तो आपको पता होगा कि अकाउंट नंबर क्या है, I F S C code क्या है, बैंक नेम क्या है, ब्रांच कौन सी है, तो ये सारी चीज़ें आप फिल कर सकते हैं। फिलहाल इसे हम एक्सेप्ट करते हैं और ये आपका लेज़र बन चुका है। यहाँ पर अमाउंट आपका अपने आप आ जाता है, पाँच लाख रुपये आ चुका है। एंटर करेंगे तो यहाँ पर कुछ ट्रांजैक्शन टाइप में यहाँ पर bank allocation for S B I bank के लिए दिखा रहा है, तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है, बस इसे फाइनली आपको एंटर करना है। और यहाँ पर आपसे ये पूछ रहा है कि जो पचास पाँच लाख रुपए आपने जमा किए हैं उसमें जो नोट थे वो कौन से थे, दो हज़ार के थे, पाँच सौ के थे, दो सौ के थे, सौ के थे, या कौन कौन से नोट थे, कितने थे, ये आपको पता होगा। तो आप चाहें तो इसको भर सकते हैं या फिर आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। जब हम रियल वर्क करते हैं तो वहाँ पर हमें पता होता है कि जो हमने पैसा जमा किया है उसमें कौन से नोट कितने थे, तो वो हम डाल सकते हैं, लेकिन अभी हमें नहीं पता है कि कितने नोट थे। या फिर आप चाहें तो दो हज़ार के नोट ही यहाँ पर कैलकुलेट करके फिल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको आप अपने आप भर सकते हैं, छोड़ हम इसे स्किप कर देते हैं। और फाइनली इसे हम क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने क्या किया, एक्सेप्ट कर लिया। बस आपको इसमें एंटर एंटर करते चले जाना है, ध्यान रखना, enter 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 करते चले जाएंगे और आपकी एंट्री जो है वो एक्सेप्ट हो जाएगी। तो हमने दो एंट्री कर ली और अगली एंट्री पे बढ़ते हैं। अगली एंट्री हमारी यहाँ पर है मिस्टर उमा परचेज स्टेशनरी। तो यहाँ पर मिस्टर उमा ने क्या किया है, स्टेशनरी खरीदी है। तो ये स्टेशनरी क्या होता है, खर्चा होता है, हमें पता है। तो यहाँ पर डेबिट कौन हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा स्टेशनरी। डेबिट क्या हो जाएगा आपका, स्टेशनरी डेबिट हो जाएगा, स्टेशनरी एक्सपेंसेस डेबिट हो जाएगा। क्रेडिट आपका क्या हो जाएगा, कैश हो जाएगा, क्योंकि नगद खरीदा गया है। कितने का, दो हज़ार रुपये का स्टेशनरी खरीदा गया। लेजर किसका बनेगा आपका, लेजर बनेगा आपका स्टेशनरी एक्सपेंसेस का। और अंडर किसके जाएंगे, अंडर आपका ये जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। किसके अंडर जाएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर जाएगा। और वाउचर कौन सा होगा आपका, वाउचर हो जाएगा आपका यहाँ पर पेमेंट, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, भुगतान कर रहे हैं। समझ गए ना। चलिए इसको हमें टैली में एंट्री सॉल्व करते हैं फटाफट। तो यहाँ पर आपका वाउचर कौन सा है, सबसे पहले तो यहाँ पर एफ फाइव यानी पेमेंट वाउचर सेलेक्ट कर लेंगे। डेबिट में आपका क्या है, स्टेशनरी एक्सपेंसेस, जिसका लेजर बनना है, इसलिए यहाँ पर हम अल्ट सी करते हैं और स्टेशनरी का लेजर बनाते हैं। एक्सपेंसेस, तो एक्सपेंसेस को हम शॉर्ट में ई एक्स पी भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर हम अंडर किसके करेंगे, indirect expenses. I button press करेंगे और यहाँ पर आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस इस तरह से आ जाएगा और उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर हम इसे एंटर कर देंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। तो स्टेशनरी एक्सपेंसेस का जो अमाउंट है वो कितना है, दो हज़ार रुपये हमने खरीदा है। क्रेडिट में क्या है, कैश है, सी बटन दबाया और यहाँ पर कैश को सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर फाइनल एंट्री हमने एक्सेप्ट कर ली। तीन एंट्री हमारी हो चुकी है। अब ये टैली में एंट्री करना बहुत आसान है, बस आपको डेबिट के लिए अंडर वाउचर कैसे निकालना है ये पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अगली एंट्री देखते हैं क्या है। अगली एंट्री में क्या किया गया है, मिस्टर वर्मा जो है उन्होंने फॉलोइंग असेट्स जो है ये खरीदी हैं। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, ऑफिस टेबल, ये क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा, ये भी आपका डेबिट हो जाएगा, ये भी आपका डेबिट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या कर रहे हैं, ये तीनों आइटम खरीद रहे हैं। पूरा क्वेश्चन पढ़ेंगे तो यहाँ पर राज फर्नीचर हाउस से खरीद रहे हैं, ऑन क्रेडिट यानी कि उधार खरीद रहे हैं। तो यहाँ पर आपका क्रेडिट क्या हो जाएगा, क्रेडिट यहाँ पर हो जाएगा आपका राज फर्नीचर हाउस। क्यों? क्योंकि यहाँ पर राज फर्नीचर हाउस क्या है, देने वाले हैं, क्योंकि ये हम उधार खरीद रहे हैं। समझ गए ना। ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, इसको आप आसानी से ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पर क्रेडिट हो गया राज फर्नीचर हाउस, और लेजर किसका बनेगा, तो लेजर आपको हम बता दें यहाँ पर चारों के बनेंगे। लेजर यहाँ पर आपके चारों के बनेंगे क्योंकि चारों ही नए अकाउंट हैं। अंडर किसके जाएगा, तो ये तीनों चीज़ें आपकी जो है ये फिक्स्ड असेट्स में जाएंगी। किस में जाएंगी, फिक्स्ड असेट्स में। और जो ये अंडर है ये आपका जाएगा सन्ड्री क्रेडिटर में, क्योंकि हम जब उधार खरीदते हैं जिससे वो सन्ड्री क्रेडिटर में जाता है। वाउचर कौन सा होगा, पता है जनरल। वाउचर कौन सा होगा, जनरल होगा, क्योंकि जो उधार वाली एंट्री होती है वो जनरल वाउचर पे की जाती हैं। ठीक है, चलिए इस एंट्री को भी करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम वाउचर सेलेक्ट करेंगे, एफ सेवन प्रेस करेंगे, जनरल वाउचर की शॉर्ट की है एफ सेवन। सबसे पहले डेबिट क्या है, तो डेबिट हमारा सबसे पहले जो है वो है ऑफिस टेबल। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ऑफिस टेबल का लेजर बनाएंगे। तो यहाँ पर अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे और ऑफिस टेबल का लेजर बनाएंगे। ऑफिस टेबल अंडर किसके जाएगा, fixed asset, F button press किया और यहाँ से फिक्स्ड असेट सेलेक्ट कर लिया। और फाइनली हम लास्ट में जाकर के इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। ऑफिस टेबल का जो अमाउंट है वो कितना है, छः हज़ार रुपये है। आप क्वेश्चन में देखेंगे तो यहाँ पर अमाउंट कितना है, छः हज़ार रुपये है। ये देखिए ऑफिस टेबल छः हज़ार रुपये और ऑफिस चेयर बारह सौ रुपये और जो राइटिंग चेयर है वो सात हज़ार रुपये, सॉरी वेटिंग चेयर जो है वो सात हज़ार रुपये। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, तीन बार डेबिट है देखिए इस क्वेश्चन में, तो यहाँ पर यह अपने आप क्रेडिट पूछ रहा है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, डी बटन प्रेस करेंगे, एंटर करेंगे, डेबिट ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगला लेजर हमें फिर से बनाना है, तो हम यहीं पर अल्ट के साथ सी बटन प्रेस कर देंगे और अगला लेजर हमारा है ऑफिस चेयर, ऑफिस। उसके बाद यहाँ पर ये अंडर किसके जाएगा, फिक्स्ड असेट के जाएगा, तो यहाँ पर हम फिक्स्ड असेट कर देते हैं और फाइनली इसे लास्ट में जाके हम एक्सेप्ट कर लेंगे। ऑफिस चेयर जो है वो कितने की है, बारह सौ रुपये की है। और एंटर करेंगे, अगली बार वापस से डेबिट है तो डी बटन प्रेस करेंगे, यहाँ पर लेजर बनाना है, अल्ट सी करेंगे और वेटिंग चेयर, वेटिंग चेयर और एंटर करेंगे। अंडर किसके जाएगा, फिक्स्ड असेट के जाएगा और यहाँ पर हमें ब्लैंक छोड़ देना है और इसे फाइनली एक्सेप्ट कर लेना है। इसका अमाउंट कितना है, सात हज़ार रुपये, तो ये हम सात हज़ार रुपये यहाँ पर डाल देंगे। अब लास्ट में हमारे पास क्रेडिट है, तो क्रेडिट में यहाँ पर हम क्या करेंगे, अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे, इसका भी लेजर बनेगा, ये बनेगा Raj furniture, Raj furniture house, Raj furniture house. Under ये किसके जाएंगे, सन्ड्री क्रेडिटर के, ध्यान रखना किसके अंडर जाएंगे, ये सन्ड्री क्रेडिटर के जाएंगे, इस चीज़ का आपको बेहद ध्यान रखना है। मान लेते हैं अब हम यहाँ पर थोड़ी सी गलती करते हैं, मान लेते हैं कि गलती से राज फर्नीचर हाउस जो है ये फिक्स्ड असेट के अंडर चला गया, चलिए इसे हम फिक्स्ड असेट कर देते हैं, तो ये चला गया फिक्स्ड असेट के अंडर और ये एंट्री भी एक्सेप्ट हो गई, ध्यान रखना ये एंट्री क्या हो गई, एक्सेप्ट हो गई, और ये एंट्री को भी हमने एक्सेप्ट कर लिया। मतलब क्या हुआ कि ये जो एंट्री हमने अभी अभी की है ये गलत हो गई, समझ रहे हैं ना, हमने ये जानबूझ के गलत किया ताकि अगर आपसे गलती भी हो जाए तो उसे सुधारेंगे कैसे, ये देखते हैं। तो अगर ये गलत हो गया है तो अब हम क्या करेंगे, अगर हमें पता चल चुका है कि हम गलत किए हैं हमने एंट्री, तो हम उसको सही करेंगे। लेकिन अगर हमें पता ही नहीं है, गलती से गलत हो गई, मतलब हमें पता ही नहीं कि वो सही है कि नहीं सही है, हम है तो हमें तो लग रहा है कि वो सही है, या फिर हमने ध्यान ही नहीं दिया। तो अब क्या होगा, जब रिपोर्ट हम इसकी देखेंगे, एक महीने की एंट्री करने के बाद जब इसकी report trial balance balance sheet देखेंगे तो वहाँ पर गलती आएगी, समझ गए ना। वहाँ पर जो बैलेंस होगा वो गड़बड़ होगा, तो वहाँ से हम पता लगा करके उस चीज़ को सही कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी हमें पता चल चुका है तो हम उसे कैसे सही करेंगे ये देखेंगे, और बीच में हम हो सकता है कहीं एक दो गलती करें, जानबूझ के गलती वो करेंगे, ताकि जब रिपोर्ट गलत आए तो उसे हम कैसे सही करेंगे उस चीज़ को भी हम देखेंगे, ठीक है। तो हम गलती कहाँ पर कर रहे हैं ये चीज़ आपको नोटिस करनी है। फिलहाल ये तो गलती है, इसे सुधारने के लिए आपको वापस जाना है, एस्केप बटन से वापस चले जाएंगे। वापस यहाँ पर हम देखिए गेटवे ऑफ टैली में आ चुके हैं। तो अकाउंटिंग वाउचर से हम क्या करते हैं, एंट्री करते हैं। तो हमने यहाँ पर एंट्री की है लेकिन गलत हो गई है, तो वो एंट्री स्टोर कहाँ हो रही है वो हमें जानना है। तो उसके लिए आप नीचे आएंगे, यहाँ पर डिस्प्ले में जाएंगे। कहाँ जाएंगे, डिस्प्ले में जाएंगे। डिस्प्ले में जाने के बाद यहाँ पर आपको डे बुक में जाना है। डे बुक क्या होती है, डे बुक में वो एंट्रियाँ होती हैं जो आपने की हैं, स्टोर है यहाँ पर। तो हम जाएंगे कहाँ पर, सबसे पहले तो हम डिस्प्ले में गए, और डिस्प्ले में जाने के बाद यहाँ पर आपको डे बुक में जाना है। डे बुक में देखिए हमने चार एंट्री की हैं, चारों एंट्री यहाँ पर दिखा रही हैं, साथ में वाउचर वगैरह हर एक चीज़ दिखा रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर वाउचर भी दिखा रहा है कि ये एंट्री कंट्रा पे गई, ये पेमेंट पे, ये रिसिप्ट पे, ये जर्नल पे, और ये इनके अमाउंट भी यहाँ पर साइड में दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक ही एक चीज़ दिखा रहा है, जैसे यहाँ पर ये इस एंट्री में कैश था तो बैंक भी तो थी, वो नहीं दिखा रहा। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर मेन चीज़ यहाँ पर दिखा रही है जो डेबिट में था, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अगर अल्टर के साथ एफ वन बटन प्रेस करें, अल्ट के साथ एफ वन, यहाँ पर आप साइड में देखेंगे डिटेल, ये देखिए लिखा हुआ है टॉप राइट में डिटेल, जिसमें एफ वन शॉर्ट की है और इसके नीचे अंडरलाइन है, यानी कि अल्ट के साथ एफ वन है। तो हम क्या करेंगे, अल्टर एफ वन प्रेस करेंगे तो ये यहाँ पर एंट्री जो है वो डिटेल में चली जाएंगी। फिलहाल हमें डिटेल में नहीं जाना, तो हम वापस से अल्ट एफ वन प्रेस करेंगे तो ये नॉर्मल हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, उस एंट्री को सही करना है जो हमने एंट्री गलत की थी। तो कौन सी एंट्री गलत की थी हमें पता है, जनरल वाउचर पे जो हम एंट्री कर रहे थे ऑफिस टेबल की, ये वाली गलत की थी। तो हम क्या करेंगे, एंटर बटन प्रेस करेंगे और ये एंट्री वापस से एडिट मोड में आ जाएगी। देखिए आ गई ना। तो अब हम क्या करेंगे, बाकी तो सब सही था, राज फर्नीचर हाउस का जो अंडर था वो गलत था। तो अंडर अब हम कैसे सही करेंगे, तो अंडर सही करने के लिए हमें राज फर्नीचर हाउस पे इस तरह से आना होगा। अभी करंट टाइम में हम राज फर्नीचर हाउस पे हैं, हमारा जो कर्सर है वो राज फर्नीचर हाउस पर है और इसका जो अंडर है वो हमें सही करना है। तो उसके लिए क्या करना है, किसी भी लेजर को अगर आप सही करना चाहते हैं या एडिट करना चाहते हैं, किसी भी लेजर को अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना है, आपको वहाँ तक पहुँचना है और उसके बाद में कीबोर्ड से आपको प्रेस करना है कंट्रोल के साथ एंटर बटन, कंट्रोल और एंटर, यानी कंट्रोल के साथ जब आप एंटर बटन प्रेस करेंगे तो आप कहाँ चले जाएंगे, अल्टर मोड में चले जाएंगे। अल्टर क्या होता है हमने बताया था, टैली में एडिट करने को अल्टर बोलते हैं, समझ गए ना। तो अभी हम कहाँ पर हैं, अल्टर मोड में है, यानी कि अल्टरेशन देखिए ऊपर लिखा हुआ है लेजर अल्टरेशन सेकेंडरी, ठीक है। तो यहाँ पर नेम तो हमारा सही था, बस अंडर गलत था, तो यहाँ पर हम अंडर अभी सही करते हैं, सन्ड्री क्रेडिटर, समझ गए ना, सन्ड्री क्रेडिटर इस तरह से। और इसे हम फाइनली क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। ये हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। और उसके बाद हम इसको फिर से एक्सेप्ट कर लेंगे। तो अभी हमारी जो एंट्री है वो सही हो चुकी है। I think कैसे सही करते हैं, लेज़र अगर गलत हो जाता है या अंडर गलत हो जाता है तो उसे कैसे सही करते हैं, या हमने जितनी एंट्री चढ़ाई है चेक करनी हो कितनी एंट्री चढ़ाई है तो वो आप डे बुक में आके चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब डे बुक में ये चार एंट्रियाँ दिखा रही हैं, इसलिए दिखा रही हैं देखिए, क्योंकि हमने चारों एंट्रियों को क्या किया है, एक ही डेट पे किया है। हमने क्या किया है, चारों एंट्रियों को एक अप्रैल यानी एक ही डेट पर हमने सारी एंट्री कर दी है, इसलिए ये चारों दिखा रही हैं। वरना अगर आप यहाँ पर डेट बदलें तो डेट बदलने के लिए यहाँ पर देखिए ऊपर ऑप्शन दिया गया है डेट एफ टू, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर एफ टू बटन प्रेस करें और हम कहें कि हमें एक एक मतलब एक अप्रैल की एंट्री नहीं देखनी, हमें क्या करना है, दो तारीख की देखनी है, यानी दो अप्रैल की। तो यहाँ पर अगर हम दो अप्रैल और डालेंगे और एंटर करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कुछ नहीं दिखा रहा, क्योंकि यहाँ पर दो अप्रैल पे कोई एंट्री नहीं की गई। तो इस चीज़ का आपको बेहद ध्यान रखना है कि आपने जो एंट्री की है वो कौन सी डेट पे की है और डे बुक में आपने ऊपर कौन सी डेट यहाँ पर देखिए सेलेक्ट कर रखी है। देखिए यहाँ पर डेट ऊपर दिखाता रहता है। तो अगर हम वापस से एफ टू बटन प्रेस करें और यहाँ पर हम फर्स्ट अप्रैल सेट करें एक चार और एंटर करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे एक चार की एंट्री यहाँ पर दिखा रही है। तो I think आपको पता चल चुका होगा कि हम यहाँ पर डे बुक में जाकर के एंट्री को डे बाय डे कैसे देख सकते हैं, डेट चेंज कर करके, ठीक है। तो वापस जाते हैं हम इसके बटन से और अकाउंटिंग वाउचर में चलते हैं, जहाँ से हम एंट्री करेंगे आगे वाली। तो अब अगली एंट्री देखते हैं क्या है हमारी। यहाँ पर ये एंट्री हो चुकी है। अगली एंट्री है मिस्टर उमा परचेज और कंप्यूटर कैश बाईस हज़ार पाँच सौ। और यहाँ पर ये बताया गया है कि मिस्टर उमा ने जो है कंप्यूटर खरीदा है, कितने का, बाईस हज़ार पाँच सौ का। और यहाँ पर डेबिट क्या हो जाएगा, कंप्यूटर हो जाएगा। क्रेडिट क्या हो जाएगा, आपका कैश हो जाएगा। लेजर किसका बनेगा, कंप्यूटर का बनेगा। तो हमें नहीं लगता कि इसको आपको यहाँ पर हम सॉल्व करके दिखाएं, हम इस एंट्री को डायरेक्ट करते हैं। कैसे, बस आप माइंड में एक बार नोटिस कर लीजिए कि हमने क्या किया, बाईस हज़ार पाँच सौ का एक कंप्यूटर खरीदा है नगद, ठीक है। और वापस आ जाइए टैली पे, आपको सॉल्व करने की कोई ज़रूरत नहीं फिलहाल। अभी आप अगर चाहें तो सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि अभी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एफ फाइव यानी पेमेंट वाउचर, क्योंकि वाउचर तो पेमेंट होगा ना, कंप्यूटर खरीदेंगे तो पेमेंट होगा। और डेबिट क्या होगा, कंप्यूटर होगा। तो यहाँ पर अल्ट सी के साथ हम कंप्यूटर का लेजर बनाएंगे। तो यहाँ पर अल्ट सी किया हमने और कंप्यूटर का लेजर बना लिया, ठीक है। अंडर किसके जाएगा, फिक्स्ड असेट के जाएगा, स्थायी संपत्ति है। और फाइनली इसे हम क्या कर लेंगे, एंटर कर लेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। कंप्यूटर जो है ये कितने का था, बाईस हज़ार पाँच सौ का था, आपको पता है। तो यहाँ पर हम बाईस हज़ार पाँच सौ डाल देंगे। क्रेडिट में हमारा क्या हो जाएगा, क्रेडिट में हमारा हो जाएगा कैश, ठीक है। अब मान लेते हैं कि अमाउंट गलत हो गया, बाईस हज़ार पाँच सौ का नहीं, हमने बीस हज़ार का खरीदा था। तो क्या करेंगे, वापस बैक स्पेस बटन से जाएंगे और यहाँ पर क्या देंगे, बीस हज़ार रुपये, ठीक है। तो ये आपका सही हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक्चुअली तो हमने बाईस हज़ार पाँच सौ का ही खरीदा है ना, तो इस तरह से यहाँ पर हम चीज़ें सही करते हैं। तो कंप्यूटर हो गया डेबिट, कैश हो गया क्रेडिट, और फाइनली एंट्री हमने क्या कर ली, एक्सेप्ट कर ली। समझ गए ना। कोई कन्फ्यूजन अगर है आपको और अगर हम आपको लगता है कि हम ज़्यादा स्पीड से पढ़ा रहे हैं तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे अगले वीडियो में थोड़ा स्लो पढ़ाने की, ठीक है। लेकिन अगर आपको ये सही लग रहा है तो उसके लिए भी आप कमेंट करके बता सकते हैं ताकि हम इसी तरह से कंटिन्यू करें। और इसे हम क्या कर लेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये एंट्री हो चुकी है। अगली एंट्री देखते हैं क्या है। अगली एंट्री जो है यहाँ पर mister Verma issue a cheque. Mister Verma ने क्या किया है, चेक इशू किया है। तो अगर मिस्टर वर्मा ने चेक इशू किया है इसका मतलब है कि कुछ खरीदा होगा तभी तो हम चेक इशू करेंगे। अगर हम किसी को चेक दे रहे हैं तो क्यों दे रहे हैं। तो यहाँ पर आगे बताया गया purchase the following fixed asset, यानी कि ये यहाँ पर क्या खरीदा है, मोबाइल फ़ोन खरीदा है और ए सी खरीदी है, एयर कंडीशनर, ठीक है। दो चीज़ें यहाँ पर खरीदी हैं। ये जो आगे आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है यूजफुल लाइफ फाइव ईयर और सिक्स ईयर, इसका क्या मतलब है इसको भी हम देखेंगे, ठीक है। ये क्या होता है, एक्चुअली डिप्रिसिएशन होता है। डिप्रिसिएशन एंट्री में इसको हम समझेंगे जब हम लास्ट में डिप्रिसिएशन एंट्री करेंगे, ठीक है, तब इसको हम एक बार फिर से देखेंगे कि ये इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर डेबिट क्या हो जाएगा, तो आपको पता होगा यहाँ पर डेबिट ये दोनों चीज़ें हो जाएंगी, क्योंकि यहाँ पर ये दोनों चीज़ें हम खरीद रहे हैं, तो ये दोनों हो जाएंगे डेबिट। क्रेडिट आपका कौन होगा, जब चेक इशू किया तो यानी कि बैंक से चेक से पेमेंट कर रहे हैं तो क्रेडिट क्या हो जाएगा आपकी एस बी आई बैंक हो जाएगी, ठीक है। और लेजर किसका बनेगा, तो लेजर बैंक का तो बनेगा नहीं, इन दोनों का बनेगा, ठीक है। और वाउचर कौन सा होगा, पेमेंट हो जाएगा। सिंपल सी एंट्री है। तो चलिए इस एंट्री को भी फटाफट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले वाउचर कौन सा सेलेक्ट करेंगे, पेमेंट ही, क्योंकि हम यहाँ पर भुगतान कर रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम वाउचर सेलेक्ट कर लिया हमने पेमेंट। और डेबिट आपका क्या हो जाएगा, सेलफोन, क्योंकि हमने यहाँ क्या खरीदा है, सेलफोन खरीदा है। तो यहाँ पर अल्ट सी करेंगे और सेलफोन का लेजर बना लेंगे, ठीक है। सेलफोन अंडर किसके जाएगा, फिक्स्ड असेट के जाएगा। ये सॉरी यहाँ पर थ्री टाइप हो गया, इसको हटाते हैं, डिलीट, और एंटर कर देंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर सेल फोन ये कितने का खरीदा गया है, पाँच हज़ार रुपये का। तो यहाँ पर अमाउंट डाल देंगे पाँच हज़ार। अगली बार फिर से डेबिट है, डी बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर लेज़र बनाएंगे अल्ट के साथ, और ए सी यहाँ पर एयर कंडीशनर हमने खरीदा है तो ये सी को हम कैपिटल कर देंगे और अंडर किसके जाएगा, ये फिक्स्ड असेट के ही जाएगा। और फाइनली इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। और ए सी का जो अमाउंट है वो कितना है, चौबीस हज़ार रुपये है। और क्रेडिट यहाँ पर आपका क्या है, क्रेडिट यहाँ पर है आपका एस बी आई बैंक। तो ये जैसे ही आप एस बटन प्रेस करेंगे यहाँ पर ऑलरेडी लेजर बना हुआ है और ये आपका साइड में आ जाएगा एस बी आई बैंक। और ये यहाँ पर अमाउंट आपको टोटल करके भी दे देगा, आपको जोड़ने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। आपको बस दोनों चीज़ों को बताना है, क्योंकि उसको पता है जब दो डेबिट हैं और क्रेडिट आपका एक ही है तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर आपने इतना ही मतलब चेक इतने का ही आपने दिया होगा, ठीक है। अब कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि हमने सेल फोन खरीदा और ए सी भी खरीदी, लेकिन हमने जो पेमेंट किया है वो टोटल हमारा कितना हुआ, उनतीस हज़ार रुपये। तो मान लेते हैं कि हमने जो पेमेंट किया है वो बीस हज़ार रुपये जो पेमेंट है वो हमने कैश में कर दिया, और जो नौ हज़ार रुपये पेमेंट है वो हमने चेक से किया। मतलब पेमेंट भी हमने दो तरीके से किया, ऐसा हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, क्रेडिट में मान लेते हैं बैंक से हमने कितना पेमेंट किया, नौ हज़ार रुपये का। बैंक से कितना पेमेंट किया यानी चेक से कितना किया, नौ हज़ार रुपये का। तो यहाँ पर हम नौ हज़ार रुपये डाल देंगे और एंटर करेंगे। और यहाँ पर अगली बार फिर से क्रेडिट देखिए आ गया, अपने आप आ जाता है क्रेडिट, ठीक है, क्योंकि जब तक उसको अमाउंट पूरा नहीं मिलेगा तब तक वो डेबिट क्रेडिट देता रहेगा। तो यहाँ पर अब वापस से हम क्रेडिट में कैश सेलेक्ट कर लेंगे और कैश में यहाँ पर ऑटोमेटिक बीस हज़ार फिर से ले लेगा, समझ गए ना। तो इस तरह से भी हम कर सकते हैं अगर ऐसा होता है तो। फिलहाल ऐसा तो नहीं है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर आएंगे वापस और यहाँ पर हम डाल देंगे उनतीस हज़ार, क्योंकि अब मैनुअली डालना पड़ेगा क्योंकि हमने एडिटिंग कर दी ना इसमें, तो इसलिए मैनुअली डालना पड़ेगा। और हम एंटर करेंगे इस तरह से, और ये आपका देखिए क्रेडिट हट गया। तो ये जो यहाँ पर एक्स्ट्रा क्रेडिट आ रहा था वो हट गया, क्यों? क्योंकि उसको वहाँ पर पूरा अमाउंट मिल चुका है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। कभी कभी एंट्री करते समय ज़्यादातर लोग गलती ये कर देते हैं कि जैसे यहाँ पर उनतीस मान लेते हैं ऊपर ये चौबीस हज़ार है, तो ये जो चौबीस हज़ार है तो कभी कभी लोग चौबीस सौ लिख देते हैं, मतलब एक जीरो जो होता है वो आ, कम हो जाता है या फिर ज़्यादा भी हो सकता है गलती से, तो उस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है।
और फाइनली यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। ये हो गया। अगली एंट्री देखते हैं क्या है। वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है लेकिन आपको वीडियो पूरा कंप्लीट देखना है क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। ये प्रोजेक्ट की जो है फर्स्ट मंथ है। तो यहाँ पर मिस्टर उमा, अगला क्वेश्चन जो है, Mister Uma hired an office space. तो इसको भी आप समझ चुके होंगे। मिस्टर उमा ने क्या किया, एक ऑफिस स्पेस जो है वो हायर किया है, यानी कि यहाँ तक क्वेश्चन में क्या की गई है, केवल बात की गई है। पेड तो यहाँ पर हुआ, पचास हज़ार रुपये सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा किया है, इसको भी हम सॉल्व करवा चुके हैं। तो यहाँ पर आपका डेबिट क्या हो जाएगा, डेबिट आपका हो जाएगा सिक्योरिटी डिपॉजिट। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सिक्योरिटी डिपॉजिट को क्या है, पैसा मिल रहा है और ये क्या है, संपत्ति है, समझ गए ना। तो सिक्योरिटी डिपॉजिट और क्रेडिट आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर चेक दे रहे हैं तो क्रेडिट हो जाएगा आपका एस बी आई बैंक, ठीक है, एस बी आई बैंक. और लेजर किसका बनेगा, तो लेजर आपको पता है यहाँ पर किसका बनेगा, सिक्योरिटी डिपॉजिट का। अंडर किसके जाएगा, तो डिपॉजिट असेट्स के, क्योंकि जमा की हुई सारी संपत्ति डिपॉजिट असेट्स में जाती हैं। आप ग्रुप को अच्छे से पढ़ लें। वाउचर कौन सा होगा यहाँ पर, वाउचर होगा आपका पेमेंट, ठीक है। तो ये हो गई एंट्री। अब इसको हम फटाफट टैली में एंट्री कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले वाउचर कौन सा होगा, पेमेंट होगा, तो पेमेंट है। लेजर किसका बनेगा, सिक्योरिटी डिपॉजिट का, तो यहाँ पर हम अल्ट सी करेंगे और सिक्योरिटी डिपॉजिट का लेजर बनाएंगे, ठीक है। सिक्योरिटी डिपॉजिट, या फिर इसके आगे आप लिख सकते हैं सिक्योरिटी डिपॉजिट ऑफिस, अपनी तरफ से बढ़ा सकते हैं, ठीक है। ये सिक्योरिटी डिपॉजिट ऑफिस ऐसा इसलिए क्योंकि हमें पता है कि हमने जो सिक्योरिटी डिपॉजिट किया है वो किसके लिए किया है, ऑफिस के लिए किया है। ऐसा भी हो सकता है कि हम किसी दूसरे चीज़ के लिए भी सिक्योरिटी डिपॉजिट करें, ठीक है। तो या फिर आप ना लिखें तो तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सिक्योरिटी डिपॉजिट ही केवल रखते हैं कि हमने सिक्योरिटी जमा की, ठीक है। क्योंकि ऐसा इसलिए इसमें कोई कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है, क्योंकि बिजनेस में क्या होता है कि सिक्योरिटी जो होती है वो बहुत ही कम जमा होती है, मतलब दो या तीन चीज़ों के लिए ही केवल सिक्योरिटी जमा की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है। जब ज़्यादातर मतलब किस कोई ऐसा बिजनेस हो जहाँ पर बहुत लोग हो, यानी कई जगह पर हम सिक्योरिटी जमा करते हैं, तो वहाँ पर आप उसके आगे आप उसका नाम सेपरेट कर सकते हैं, यानी अलग नाम रख सकते हैं, समझ गए ना। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अंडर ये किसके जाएगा, सिक्योरिटी डिपॉजिट, डिपॉजिट असेट के। तो यहाँ पर हम डिपॉजिट असेट सेलेक्ट कर लेंगे और इसे फाइनली एंट्री को एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये आपका लेजर बन चुका है। इसका अमाउंट कितना है सिक्योरिटी डिपॉजिट का, तो आप पीछे देखेंगे तो यहाँ पर कितना जमा किया है, पचास हज़ार रुपये जमा किया है, ठीक है ना, पचास हज़ार रुपये। क्रेडिट क्या हो जाएगा आपका, credit S B I bank, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने चेक दिया था और ये अपने आप आ गया। यहाँ पर इसे हम फाइनली क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये एंट्री भी आपकी कंप्लीट हो चुकी है। आगे बढ़ते हैं। चलिए, तो अगला क्वेश्चन है question number eight. Question number eight अभी तक हमने नहीं किया है क्योंकि हमने इसको जब आपको एक्सरसाइज दी थी तो वहाँ पर हमने इस क्वेश्चन को हटा दिया था क्योंकि ये थोड़ा सा समझने वाला था क्वेश्चन। तो अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या कर रहा है, Mister Uma subscribed for the a post paid mobile phone from Reliance Telecom by paying cash one thousand five hundred as a security. ठीक है, तो क्वेश्चन को आप ध्यान से समझिए। मिस्टर वर्मा ने क्या किया, सब्सक्राइब किया। सब्सक्राइब करने का मतलब क्या होता है, मेंबर बनना। सब्सक्राइब करना यानी कि आप उस कंपनी के मेंबर बन चुके हैं। जैसे अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल यूपी से ऐसे सब्सक्राइब कर रखा होगा तो आप हमारे क्या हैं, फैमिली मेंबर हैं, यानी आप हमारे क्या हैं, मेंबर बन चुके हैं। ठीक है, तो इसी तरह से यहाँ पर मिस्टर वर्मा ने क्या किया, सब्सक्राइब किया है किसको, रिलायंस टेलीकॉम को, रिलायंस कंपनी यानी जियो कंपनी को इन्होंने क्या किया है, सब्सक्राइब किया, यानी उसके मेंबर बने। तो मेंबर क्यों बने, तो मेंबर इसलिए बने क्योंकि उन्होंने क्या किया है, पोस्ट पैड मोबाइल फ़ोन लिया है। पोस्ट पैड क्या होता है आपको पता होगा, प्री एक होता है प्री पैड और एक होता है पोस्ट पैड। तो जो हम लोगों के पास नॉर्मली फ़ोन होते हैं वो क्या होते हैं, प्रीपैड होते हैं। प्रीपैड यानी सिम जो होती है प्रीपैड होती है। आप पहले फ़ोन में रिचार्ज करवाते हैं, उसके बाद आप कॉल कर सकते हैं या नेट चला सकते हैं। लेकिन जो पोस्ट पैड होते हैं उसमें क्या होता है, आप पहले ही मतलब कॉल करके या नेट चला के पैसा मतलब उस चीज़ को यूज़ करते हैं, उसके बाद में आपका बिल आता है, समझ गए ना। उसके बाद में आपका बिल आता है, बिल्कुल इलेक्ट्रिसिटी की तरह से, जैसे लाइट का बिल आता है, पहले लाइट हम यूज़ करते हैं और उसके बाद उसका बिल आता है, तो वही होता है पोस्ट पैड। तो जब हम किसी चीज़ के लिए पोस्ट पेड खरीदते हैं, जैसे हमने यहाँ पर क्या किया, पोस्ट पेड फ़ोन लिया, तो उसके लिए क्या करना होगा, हमें सिक्योरिटी जमा करनी होगी। जैसे हम अगर लाइट कनेक्शन लेते हैं, लाइट कनेक्शन अपने घर में लेते हैं, तो क्या होता है, हमें उसके लिए सिक्योरिटी जमा करनी होती है, दो हज़ार तीन हज़ार जो भी है वो हमें सिक्योरिटी जमा करनी होती है। तो यहाँ पर उन्होंने क्या किया है, अपने यहाँ अपने ऑफिस में एक टेलीफोन कनेक्शन करवाया है, जिसके बदले इन्होंने पंद्रह सौ रुपये, सिंपल सी बात है, सिक्योरिटी जमा की। तो क्वेश्चन सीधा कह रहा है कि सिक्योरिटी जमा हुई है और कोई कन्फ्यूजन की बात नहीं है। तो यहाँ पर आपका डेबिट क्या हो जाएगा, सिक्योरिटी डिपॉजिट, क्योंकि किया तो हमने जमा ही है। यहाँ पर यहाँ पर हमने क्या किया था, पचास हज़ार ऑफिस के लिए जमा किया था, यहाँ पर हमने क्या किया, हाँ, टेलीफोन के लिए जमा किया है। तो अब हमने सिर्फ दो ही चीज़ों के लिए सिक्योरिटी किया है, तो कोई ज़रूरत नहीं हमें कि मतलब इसके आगे हम सिक्योरिटी डिपॉजिट ऑफिस लगाएं और इसके आगे हम सिक्योरिटी डिपॉजिट टेलीफोन या सेलफोन लगाएं, तो हम दोनों को एक ही चीज़ मान लेते हैं। तो यहाँ पर क्रेडिट आपका क्या हो जाएगा, कैश का है तो क्रेडिट आपका हो जाएगा कैश। और लेजर किसका बनेगा, तो यहाँ पर आप ध्यान देंगे लेजर किसी का नहीं बनेगा, क्योंकि सिक्योरिटी डिपॉजिट अगर आप रखते हैं तो सिक्योरिटी डिपॉजिट का लेजर हम अभी अभी यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन पे बना चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका debit security deposit, credit cash और वाउचर यहाँ पर आपका हो जाएगा पेमेंट, बस तीन चीज़ें हैं, ठीक है। तो इस एंट्री को भी हम करते हैं। तो इस एंट्री को करने के लिए आपको वापस टैली में जाते हैं, वाउचर सेलेक्ट करते हैं, वाउचर हम यहाँ पर पेमेंट सेलेक्ट करेंगे, डेबिट हो जाएगा आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट कितना है ये अमाउंट हमें देखना पड़ेगा, तो यहाँ पर अमाउंट देखते हैं। तो अमाउंट आपका कितना है, पंद्रह सौ रुपये, ठीक है। तो अमाउंट कितना है, पंद्रह सौ रुपये, तो यहाँ पर हम डाल देंगे और एंटर करेंगे। क्रेडिट क्या है, क्रेडिट यहाँ पर आपका कैश है। अब देखिए यहाँ पर बैंक ऑटोमेटिक आ गया, तो इस चीज़ को भी ध्यान रखिए, बैंक क्यों ऑटोमेटिक आ गया, ये सजेशन कर रहा है, सजेस्ट कर रहा है कि क्या यहाँ पर मतलब अगर बैंक है तो ठीक है एक्सेप्ट कर लीजिए, अगर बैंक नहीं है तो आप यहाँ पर कैश भी वापस से कैश सेलेक्ट कर सकते हैं। कैसे, एंटर करेंगे और यहाँ पर जैसे मान लेते हैं एस बी आई बैंक वापस से हम सेलेक्ट करते हैं, ये सेलेक्ट हो गई, लेकिन बैंक नहीं कैश है, तो हम वापस बैक स्पेस से आएंगे और यहाँ पर सी बटन प्रेस करेंगे और कैश आ जाएगा। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि हम सी बटन प्रेस करते हैं कैश नहीं आता। कब, जैसे यहाँ पर अगर आपका ये यहाँ पर कर्सर चेंज हो जाता है, देखिए अभी यहाँ पर कर्सर ए के ऊपर ब्लिंक हो रहा है। अब अगर आप एस बटन प्रेस करेंगे तो ये एरर दिखा रहा है, क्यों, क्योंकि ये जो है आपको सेलेक्ट नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए आपको एक एक करके करेक्टर को हटाना होगा, फिर उसके बाद आप यहाँ पर सी बटन प्रेस करके कैश सेलेक्ट करेंगे। I think समझ गए होंगे। तो ये एंट्री भी आपकी कंप्लीट एक्सेप्ट हो चुकी है, हो गई। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, Mister Uma appointed Mister Ritu Sharma as a manager. तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को नहीं करना है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ बात की गई है, दोनों लोगों को यहाँ पर एम्प्लॉय के तौर पर रखा गया और उनकी सैलरी बताई गई है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। तो इस क्वेश्चन को आप यहाँ पर कर सकते हैं क्योंकि मिस्टर वर्मा ने क्या किया है, स्टेशनरी खरीदी है, कितनी की खरीदी है, पच्चीस सौ की, किससे, Mohan paper house on credit यानी उधार खरीदी है। तो आपको पता होगा यहाँ पर डेबिट क्या हो जाएगा आपका, डेबिट यहाँ पर हो जाएगा स्टेशनरी, डेबिट स्टेशनरी हो जाएगा। क्रेडिट क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएंगे Mohan paper house, Mohan paper house. Ledger किसका बनेगा, तो देखिए स्टेशनरी का तो लेजर पहले ही बन चुका है, हमने ऊपर एक बार खरीदी थी, तो लेजर यहाँ पर बनेगा मोहन पेपर हाउस का। और अंडर किसके जाएंगे, सन्ड्री क्रेडिटर के। वाउचर कौन सा होगा, जनरल। सिंपल सी एंट्री है और अमाउंट कितना है इसका, पच्चीस सौ रुपये। बस ये चीज़ें हमने नोट कर ली और आ गए टैली पर और एंट्री करते हैं। तो यहाँ पर वाउचर कौन सा हो जाएगा आपका, जर्नल, क्योंकि यहाँ पर एंट्री उधार हो रही है। डेबिट क्या होगा, स्टेशनरी, क्योंकि खरीद रहे हैं स्टेशनरी यानी खर्चा हो रहा है। स्टेशनरी एक्सपेंसेस कितना, पच्चीस सौ रुपये। और एंटर करेंगे। क्रेडिट में क्या है, मोहन पेपर हाउस है, तो यहाँ पर लेजर बनेगा मोहन पेपर का। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे और Mohan paper, Mohan paper house, ठीक है। और यहाँ पर अंडर ये किसके चला जाएगा, अंडर जाएगा आपका सन्ड्री क्रेडिटर के, क्योंकि हम इनसे उधार खरीद रहे हैं, जिनसे उधार खरीदते हैं वो सन्ड्री क्रेडिटर होते हैं, ठीक है। हम जिनसे उधार खरीदते हैं वो सन्ड्री क्रेडिटर होते हैं। पच्चीस सौ रुपये और एंटर करेंगे और ये एंट्री भी आपकी एक्सेप्ट हो गई यानी कंप्लीट हो गई। आगे बढ़ते हैं, अगली एंट्री देखते हैं। यहाँ पर जो आपकी अगली एंट्री है तो यहाँ पर ये थोड़ा सा इसको आपको समझ लीजिए अच्छे से, ये एंट्री भी हमने नहीं करवाई थी एक्सरसाइज में, ठीक है। Mister Verma signed a contract with Gold Star to provide a consultancy service of nineteen thousand and received cash advance thirty thousand, ठीक है। अभी इस क्वेश्चन को आप समझिए, यहाँ पर मिस्टर वर्मा ने क्या किया है, एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। इससे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि मिस्टर वर्मा का जो बिजनेस है वो कैसा है। तो पहली चीज़ आपको ये तो पता होगा कि case study 1 में हम क्या पढ़ रहे हैं, case study 1 में हम पढ़ रहे हैं अकाउंटिंग। अकाउंटिंग यानी कि सर्विस ऑर्गेनाइजेशन, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन यानी कि जिस बिजनेस में सर्विस प्रोवाइड की जाती है, इस चीज़ को आप दिमाग में डाल लीजिए, ठीक है। तो case study 1 में यानी हम अभी क्या पढ़ रहे हैं, अकाउंटिंग पढ़ रहे हैं, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो इतना तो पता चल गया कि हम क्या पढ़ रहे हैं, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन। तो मिस्टर वर्मा जो है इनका बिजनेस कैसा है, सर्विस प्रोवाइड करते हैं। अब ये सर्विस कैसी भी हो सकती है, कोई भी हो सकती है, ठीक है। हो सकता है कि मिस्टर वर्मा डॉक्टर हों या फिर एडवोकेट हों या टीचर हों, कुछ भी हो सकता है। या फिर कंसल्टेंसी फॉर्म चलाने, कंसल्टेंसी का मतलब होता है कंसल्ट करना, कंसल्ट करना मीन्स राय देना, समझ गए ना, कंसल्ट करना यानी कि राय देना, ठीक है, सलाह देना। तो ये ये भी एक प्रकार का बिजनेस होता है, कंसल्टेंसी सर्विस प्रोवाइड करते हैं कुछ लोग। बहुत लोग ऐसे होते हैं जिन्हें कोई बिजनेस, उनके पास पैसा बहुत होता है, उनके पास क्या होता है, पैसा जो है वो बहुत होता है, लेकिन उन्हें क्या उसे इन्वेस्ट करना नहीं आता, मतलब वो पैसा कहाँ इन्वेस्ट करें उन्हें नहीं पता होता, उन्हें आइडिया नहीं होता है। तो वो क्या करते हैं, वो किसी ऐसे व्यक्ति से मिलते हैं जिसके पास इन्फॉर्मेशन होती है। तो वो क्या करते हैं, उस व्यक्ति से मिलते हैं, वो व्यक्ति क्या करता है, उनको वो पैसा कहाँ इन्वेस्ट करना है वो सारी चीज़ें बताता है और बदले में क्या लेता है, फीस लेता है। तो ये क्या हो गया, एक राय ही तो दे रहा है, कंसल्टेंसी फॉर्म चला रहा है, समझ गए ना। तो ये होता है कंसल्टेंसी। इसी तरह से कई सारे बिजनेस होते हैं। तो यहाँ पर mister Verma signed a contract, mister Verma ने क्या किया है, कॉन्ट्रैक्ट एक साइन किया है। किसके साथ में साइन किया है, गोल्ड स्टार से। किससे, गोल्ड स्टार से, ठीक है। गोल्ड स्टार कोई कंपनी हो सकती है या कुछ कंपनी ही होगी।
तो मिस्टर वर्मा ने एक गोल्ड स्टार के साथ में एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है और उस कॉन्ट्रैक्ट साइन करने की जो कीमत थी वो कितनी थी, नब्बे हज़ार रुपये। कितनी थी, नब्बे हज़ार रुपये। और उसमें से मिला हमें कितना है, मिला हमें तीस हज़ार रुपये। तो इस क्वेश्चन को आप ध्यान से समझिए, यहाँ पर ये दो पार्ट में है, इतने से ऊपर का पहले आप समझिए। तो मान लेते हैं हम मिस्टर वर्मा हैं, हम यहाँ पर अपने ऑफिस में, ये हमारी आ, टेबल हो गई और ये हमारी चेयर हो गई, इस पर हम बैठे हैं, मिस्टर वर्मा बैठे हैं और एक कस्टमर आया, ठीक है, कस्टमर आया और वो चेयर पर बैठा और उसने बात की। उसने कहा कि आप हमारी समस्या को सॉल्व कीजिए और हम आपको नब्बे हज़ार रुपये देंगे, ठीक है, हम आपको कितना देंगे, नब्बे हज़ार रुपये देंगे। ये कस्टमर है और ये क्या है, मिस्टर वर्मा है। तो यहाँ पर उसने कहा हम नब्बे हज़ार रुपये आपको देंगे, ठीक है। तो मिस्टर वर्मा ने कहा ठीक है, हम आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं और आप हमें मतलब जो नब्बे हज़ार रुपये का पेमेंट है वो दे देना और हम आपकी जो समस्या है, प्रॉब्लम है, वो सॉल्व कर देंगे, ठीक है। इतना हो गया, तो यहाँ पर डील हो गई। तो अगर ये केवल डील ही होती, ध्यान रखना, अगर ये केवल डील होती तो हम इसकी एंट्री करते ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर कोई ट्रांजेक्शन तो हुआ ही नहीं, केवल वो आए, बात कर गए और चले गए, हो गया, तो हम एंट्री नहीं करते। तो यहाँ तक यही हुआ था, नब्बे हज़ार रुपये की बात हुई थी। लेकिन फिर क्या हुआ, उसने क्या कहा कि नब्बे हज़ार की बात की और तीस हज़ार रुपये तुरंत पेमेंट भी कर दिया, मतलब तीस हज़ार रुपये एडवांस दे दिया। क्या कर दिया, एडवांस दे दिया, समझ गए ना। तो अब यहाँ पर हमें इसकी एंट्री करनी है तीस हज़ार की, ठीक है। इस चीज़ को आप ध्यान से समझना, इसको हम आराम से समझा रहे हैं। तो तीस हज़ार रुपये ये आपको मिल चुका है। अब ये तीस हज़ार रुपये जो मिला है ये है क्या, इसको समझते हैं। तो वैसे तो हम इसको इनकम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, इनकम, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर हम हमें सर्व हम किसी को सर्विस देंगे उसके बदले जो पैसा मिलेगा वो हमारी क्या होगी, इनकम ही तो होगी। यानी अगर आपको हम पढ़ा रहे हैं और आप अगर हमें फीस जम देंगे तो हमारी क्या होगी, इनकम होगी, ठीक है। लेकिन अभी ये जो तीस हज़ार रुपये ये इनकम नहीं है, आगे भविष्य में ये इनकम ही होगी, लेकिन अभी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसने एडवांस जमा किया है, समझ गए ना। तो अगर उसने एडवांस हमारे पास जमा किया है तो वो इनकम नहीं मान सकते, ये हमारी क्या होगी, लायबिलिटी होगी। क्या होगी, लायबिलिटी। कैसे? क्योंकि हो सकता है कि मिस्टर वर्मा जो गोल्ड स्टार हैं, ये अभी तो इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है और अगले दिन आके कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर दें। क्या कर दें, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दें, तो आपको जो तीस हज़ार रुपये एडवांस मिला था वो वापस जमा करना होगा, उनको वापस करना होगा। तो वापस करना होगा ना। तो अगर आपने इसको मान लेते हैं इनकम मान लिया, क्या मान लिया, इनकम, तब अगर आप वापस करते हैं तो आपका फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा, क्योंकि इनकम से पैसा जाएगा, समझ गए ना। तो इसलिए जब तक हम किसी का काम पूरा नहीं करते, मान लेते हैं कि आप क्या हैं, आप स्टूडेंट हैं और हम टीचर हैं, अगर आपने हमारे पास पैसा जमा किया है पाँच हज़ार रुपये एडवांस, तो जब तक हम आपकी सर्विस पूरी नहीं करते, यानी आपको पढ़ाते नहीं, कंप्लीट नहीं होता, तब तक आप बीच में कभी भी ड्रॉप करके फ़ीस वापस ले सकते हैं, ठीक है। तो इसे हम तब तक इनकम नहीं मानेंगे, तब तक हम इसे क्या करेंगे, इनकम नहीं मानेंगे, ठीक है। या फिर हम इनकम मान भी सकते हैं, वो हमारे ऊपर मतलब डिपेंड करता है, लेकिन हम एक्चुअली में क्या करते हैं, इनकम नहीं मानते, ठीक है। तो इसको हम क्या करते हैं, करंट लायबिलिटीज़ में रख देते हैं, तब तक के लिए करंट लायबिलिटीज़ में रख देते हैं और इसका कोई नाम दे देते हैं। तो इसका नाम हम दे देते हैं एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू। अब ये एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू क्यों नाम दे रहे हैं, देखिए, क्योंकि एडवांस मिला है तो इसलिए हम एडवांस नाम रख देंगे इसका। कंसल्टिंग क्यों, क्योंकि यहाँ पर जो ये पैसा मिल रहा है ये कंसल्टिंग का ही मिल रहा है, मतलब कंसल्टिंग सर्विस का, तो यहाँ पर एडवांस कंसल्टिंग ठीक है। और यहाँ पर आगे हम लिखेंगे रेवेन्यू। रेवेन्यू क्यों? क्योंकि ये इनकम ही है, अभी नहीं है लेकिन इनकम ही है। एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू इसका पूरा नाम हम रख देंगे, ठीक है। कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, और जो संडे को लाइव सेशन होगा उसमें हम इस एंट्री को फिर से एक बार आपको समझा देंगे, ठीक है। और अगर समझ में आ गई तो काफ़ी बहुत अच्छी बात है, या फिर आप वीडियो को रिपीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू होगा, ठीक है। तो डेबिट क्या हो जाएगा आपका, देखिए तो अब यहाँ पर कुछ भी हो, पैसा तो आपको मिल ही रहा है ना, तो डेबिट क्या हो जाएगा, कैश। डेबिट क्या होगा आपका, कैश हो जाएगा। कितना, तीस हज़ार रुपये। पैसा तो मिल ही रहा है, कुछ वो इनकम हो कुछ भी हो उससे नहीं फर्क पड़ता। क्रेडिट क्या होगा, एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू, समझ गए ना, एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू क्यों होगा पता चल चुका होगा, क्योंकि यहाँ पर हमारी ये क्या है, रेवेन्यू है, लेकिन अभी रेवेन्यू नहीं है, होगी भविष्य में, तो इसलिए एडवांस हो गई, एडवांस रेवेन्यू हो गई। अब ये किस लिए रेवेन्यू होने, इनकम ये कहाँ से हो रही है, तो कंसल्टिंग सर्विस जो हम देते हैं उसी से हो रही है, तो इसलिए इसका पूरा नाम हमने मिलाकर रख दिया एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू, ताकि अगर इसको हम पढ़ें तो हमें पता चल जाए कि जो रेवेन्यू है ये एडवांस है और कंसल्टिंग सर्विस से मिली है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर हम लेज़र बनाएंगे। लेज़र किसका बनेगा, यहाँ पर एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू का बनेगा, ठीक है। अंडर किसके जाएंगे, तो ये अंडर जाएगा करंट लाइबिलिटीज़ के, समझ गए ना। अंडर किसके जाएगा, करंट लाइबिलिटी। अब ये पता कैसे करेंगे कि ये करंट लाइबिलिटीज़ में जाएगा, तो ये हमें पता है कि ये क्या है, दायित्व है। ये क्या है, दायित्व है, क्योंकि अगर कोई पैसा हमारे पास जमा कर देता है तो वो हमारा दायित्व होता है कि हम उसे वापस करें, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ पर ये वापस नहीं करना है, लेकिन ये फिर भी हमारा क्या है, लाइबिलिटी है, क्योंकि ये पैसा भी हमारा नहीं है, मतलब हमारी संपत्ति नहीं है, तो संपत्ति नहीं है तो लाइबिलिटी है। तो ये एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू जो है ये क्या होगा, करंट लाइबिलिटीज़ के अंडर जाएगा। और करंट लाइबिलिटीज इसलिए जाएगा क्योंकि ये चालू दायित्व है। चालू दायित्व क्यों है, क्योंकि अभी जब सर्विस पूरी कर देंगे हम पंद्रह दिन बाद, बीस दिन बाद, तब हम क्या करेंगे, तब हम इस पैसे को यानी एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू को हम अपने रेवेन्यू में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो इसलिए ये क्या है, करंट लाइबिलिटीज़ है, यानी कि चालू दायित्व है, टेम्परेरी, समझ गए ना। और यहाँ पर वाउचर कौन सा होगा, वाउचर होगा रिसिप्ट। क्यों, क्योंकि यहाँ पर पैसा तो प्राप्त ही हो रहा है, ठीक है। अब इसकी एंट्री हम टैली में करते हैं, कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आपका वाउचर कौन सा होगा, रिसिप्ट, यानी एफ सिक्स बटन प्रेस करेंगे आपका वाउचर हो जाएगा रिसिप्ट। और क्रेडिट में क्या है, क्रेडिट में एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू, तो यहाँ पर हम लेजर बनाएंगे, अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे और लेजर बनाएंगे एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू, ठीक है। या फिर आप चाहें तो इसका नाम एक और रख सकते हैं, एडवांस फ्रॉम कस्टमर, ठीक है। एडवांस फ्रॉम कस्टमर यानी कस्टमर से हमें एडवांस मिला, कुछ भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर आप जो चाहें वो रख सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, एडवांस फ्रॉम कस्टमर ही रख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, एडवांस एडवांस फ्रॉम कस्टमर, ठीक है। तो अब हम एंटर करेंगे और अंडर ये किसके जाएगा, अंडर जाएगा करंट लायबिलिटीज़ के। सी प्रेस करेंगे और यहाँ पर करंट लायबिलिटीज़ को हम सेलेक्ट कर लेंगे, करंट लायबिलिटीज़। और फाइनली इसे क्या करेंगे, हम एक्सेप्ट कर लेंगे। और इसका अमाउंट कितना है, तो इसका अमाउंट जो है वो तीस हज़ार रुपये है, यानी तीस हज़ार रुपये हमें मिला है। और एंटर करेंगे, डेबिट हमारा क्या हो जाएगा, डेबिट हमारा हो जाएगा कैश। डेबिट क्या हो जाएगा, कैश, क्योंकि यहाँ पर क्या मिल रहा है, नगद मिल रहा है। अगर चेक होता तो बैंक हो जाती डेबिट, फिलहाल कैश, और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये एंट्री भी हमारी हो चुकी। आगे बढ़ते हैं, अगली एंट्री क्या है, अगली एंट्री अगली एंट्री में क्या किया, mister Verma deposit कैश इनटू बैंक, मतलब पचास हज़ार रुपये बैंक में जमा किए, बस सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर डेबिट आपका क्या हो जाएगा पता है, जब बैंक में पैसा जमा करते हैं तो वाउचर होता है हमारा कंट्रा, और कंट्रा वाउचर में क्रेडिट सबसे पहले पूछ रहा है तो क्रेडिट क्या होगा, अगर आपने बैंक में पैसा जमा किया है तो क्रेडिट में क्या होगा, कैश हो जाएगा, ठीक है। तो कैश का लेजर हमारे पास पहले से बना है, क्योंकि पहले से बना होता है, क्रेडिट में कैश हो गया। कितना जमा किया हमने, पचास हज़ार रुपये जमा किया है, तो पचास हज़ार रुपये हो गया। और डेबिट में आपकी बैंक ऑटोमेटिक यहाँ पर शो हो रहा है और हमें बैंक ही रखना है, इसलिए हम फटाफट एंटर कर देंगे। यहाँ पर देखिए फिर से अमाउंट पूछ रहा है, तो आप इसको डाल भी सकते हैं। और पचास हज़ार रुपये अगर आप जमा कर रहे हैं तो दो हज़ार के उसमें कितने नोट होंगे, तो दो हज़ार के उसमें पच्चीस नोट होंगे। मान लेते हैं कि आपको कैलकुलेशन करनी है, ठीक है, टैली में ही कैलकुलेशन करना है, तो आप उसके लिए यहाँ पर छोटा सा निशान देख रहे हैं, यहाँ पर आप प्रेस करेंगे या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल एन प्रेस कर सकते हैं। तो कंट्रोल एन से आपका नीचे यहाँ पर एक टैब खुलेगा जो कि कैलकुलेटर होगा, तो आप यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हैं। तो पचास हज़ार को आपको क्या करना है, देखना है पचास हज़ार में जो नोट होंगे वो कितने होंगे। तो पचास हज़ार रुपये को हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे दो हज़ार से, तो यहाँ पर यहाँ पर आपके कितने नोट होंगे, पच्चीस नोट होंगे, समझ गए ना। तो ये इस तरह से हम टैली में कैलकुलेटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पचास हज़ार को हमने दो हज़ार से डिवाइड कर दिया, पता चल गया कि पचास हज़ार में दो हज़ार के कितने नोट होंगे, समझ गए। वैसे तो सिंपल कैलकुलेशन थी, लेकिन आपको कैलकुलेटर के बारे में भी पता होना चाहिए। इसको हम कट कर देंगे, वहाँ से कट हो जाएगा, और यहाँ पर हम टाइप कर देंगे पच्चीस नोट थे, ठीक है। और फाइनली से क्या करेंगे, हम एक्सेप्ट कर लेंगे, एंटर, और एक्सेप्ट हो गया। अगली एंट्री है Mister Uma paid one thousand two hundred toward office expenses, यानी ऑफिस एक्सपेंसेस पे खर्चा किया है, सिंपल। तो यहाँ पर आपका वाउचर होगा पेमेंट, क्योंकि यहाँ पर खर्चा कर रहे हैं तो कैश जा रहा है। डेबिट क्या होगा, आपका जो एक्सपेंसेज हुआ है वही डेबिट हो जाएगा, क्योंकि खर्चे डेबिट होते हैं। और खर्चे का जो नाम है वो क्या है, ऑफिस एक्सपेंसेज, ऑफिस पे खर्च हुआ है तो ऑफिस एक्सपेंसेस, ठीक है। और यहाँ पर आपका ये अंडर किसके जाएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, सभी खर्चे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज में जाएंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। यहाँ पर कितना हुआ है, बारह सौ रुपये का खर्चा हुआ है, तो यहाँ पर बारह सौ रुपये। क्रेडिट में आपका क्या हो जाएगा, क्रेडिट में आपका हो जाएगा कैश, और ये हो गया आपका कैश, और एंटर करेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो हमारा है वो है question number fourteen, Mister Uma received a bill पैंतालीस सौ फ्रॉम सुकून ऑफसेट। तो इस क्वेश्चन को हम देख चुके हैं एक्सरसाइज में। यहाँ पर सीधी सी बात है, स्टेशनरी खरीदी गई है और किससे खरीदा है, सुकून ऑफसेट से, ठीक है। तो स्टेशनरी का लेजर तो पहले से बना होता है, यहाँ पर वाउचर कौन सा होगा, जर्नल, क्योंकि यहाँ पर हमने क्या खरीदा है, उधार खरीदा, समझ गए ना। यहाँ पर हमने क्या खरीदा है, उधार, तो जनरल वाउचर हो जाएगा। डेबिट क्या होगा, स्टेशनरी, जो कि पहले से लेजर बना हुआ है, तो स्टेशनरी एक्सपेंसेज। और यहाँ पर आपका और डेबिट में अमाउंट कितना हो जाएगा आपका, पैंतालीस सौ रुपये हो जाएगा, पैंतालीस सौ की खरीदी है। क्रेडिट में आपका यहाँ पर देखिए Mohan paper house automatic suggest कर रहा है, लेकिन हमें मोहन पेपर हाउस नहीं करना, हमें यहाँ पर क्या करना है, नए हैं सुकून ऑफसेट है। यहाँ पर आप देखेंगे क्वेश्चन में कौन है, सुकून ऑफसेट, ठीक है। इनका लेजर बनाना है, तो लेजर बनाना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमें ये डिलीट करने की कोई ज़रूरत नहीं, यहाँ पर मोहन पेपर हाउस लिखा है, आप इसे लिखा रहने दें, ठीक है। आपको क्या करना है, इसी के ऊपर अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करनी है, अल्ट के साथ सी, और ये क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको टाइप करना है सुकून ऑफसेट, ठीक है, सुकुन ऑफसेट, और एंटर करेंगे। और यहाँ पर ये अंडर किसके जाएंगे, सन्ड्री क्रेडिटर के चले जाएंगे। अंडर किसके जाएंगे, सन्ड्री क्रेडिटर के चले जाएंगे। और उसके बाद इसे हम फाइनली क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। और यहाँ पर आपका अमाउंट हो गया और इसे हम फाइनली एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये एंट्री भी आपकी हो गई। लास्ट एंट्री बची यहाँ पर आपकी मिस्टर वर्मा विड्रॉ कैश पैंतालीस फॉर पर्सनल यूज। तो निजी खर्च के लिए निकाला है तो यहाँ पर वाउचर पेमेंट होगा, क्योंकि बिजनेस क्या कर रहा है, पेमेंट कर रहा है। और यहाँ पर हम लेजर बनाएंगे, लेजर किसका होगा, विड्रॉ का, क्योंकि जब हम निजी खर्च के लिए पैसा निकालते हैं तो या तो हम विड्रॉ लिखते हैं उसको, या फिर हम चाहें तो उसको ड्राइंग भी लिख सकते हैं। आप जो लिखेंगे पूरी बुक में आप वही लिखेंगे। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं ड्राइंग लिखते हैं, क्या लिखते हैं, ड्राइंग्स लिखते हैं, ठीक है, ड्राइंग्स। और ये अंडर किसके जाएगा, कैपिटल अकाउंट के जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो भी बिजनेस में बिजनेस का जो ऑनर होता है वो जब भी बिजनेस में पैसा लगाता है या फिर बिजनेस से पैसा निकालता है तो दोनों ही कंडीशन में क्या होता है, वो कैपिटल अकाउंट ही होता है। तो ये ड्राइंग्स क्या कर रहा है, पर्सनल यूज के लिए पैसा निकाल रहा है, तो कैपिटल अकाउंट हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे। और अमाउंट कितना निकाल रहा है, पैंतालीस सौ रुपये निकाल रहे हैं, तो पैंतालीस सौ रुपये। और यहाँ पर क्रेडिट में क्या हो जाएगा आपका, क्रेडिट में हो जाएगा आपका यहाँ पर कैश, ठीक है, क्रेडिट में क्या हो जाएगा, कैश हो जाएगा। और ये एंट्री भी हमने कंप्लीट एक्सेप्ट कर ली, यानी हमने एक मंथ की सारी एंट्री कर दी है। यहाँ पर आप देखेंगे तो हमने यहाँ पर अप्रैल मंथ की सारी एंट्री कर दी। और यहाँ पर अब आगे स्टार्ट होगा मई मंथ, ठीक है। तो मई मंथ स्टार्ट होने से पहले आपको क्या करना है, अप्रैल मंथ की रिपोर्ट चेक करनी है कि अप्रैल मंथ में टोटल खर्चे कितने हुए, ठीक है, अप्रैल मंथ में टोटल खर्चे कितने हुए, इनकम हुई कि नहीं हुई, सामान फिक्स्ड असेट कितना खरीदा गया, ये सारी रिपोर्ट हमें जाननी है। तो ये सारी जो रिपोर्ट्स हैं ये हम टैली में कैसे देखेंगे, कैसे जनरेट करेंगे, ये हम अगली वीडियो में देखेंगे, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो रहा है, इसलिए हम उसे रिपोर्ट देखना और कुछ रिपोर्ट से रिलेटेड जो जानकारी है वो सारी चीज़ें हम अगली वीडियो में कवर कर लेंगे, ठीक है। कोई और बाकी आपको क्या करना है, आपको अब एक काम करना है कि आपने टैली तो अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में इंस्टॉल कर लिया होगा, और जो नोट्स हैं हमारे यानी प्रोजेक्ट हैं ये जो ये आपने वेबसाइट से डाउनलोड कर लिए होंगे। तो आपको क्या करना है, कॉपी पर पहले तो इन क्वेश्चन को सॉल्व करना है, एक से लेकर के फिफ्टीन तक ये आपके पूरे कंप्लीट क्वेश्चन है। पहले इनसे आपको डेबिट और क्रेडिट कंप्लीट निकालना है, और जब आपका डेबिट और क्रेडिट निकल जाए, डेबिट के लेजेंडर वाउचर, तो उसके बाद में आपको रजिस्टर यानी कॉपी साइड में रख करके टैली में एंट्री करनी है, समझ गए ना। तो अभी स्टार्टिंग में आपको ऐसे ही करना है, और जैसे जैसे आपकी प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी आप बिल्कुल हमारी तरह जैसे कि क्वेश्चन को हम देख करके डायरेक्ट हम एंट्री कर देते हैं, बिल्कुल उसी तरह से आप भी कर लेंगे, ठीक है। जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे आप क्वेश्चन को देख करके सीधे एंट्री करना शुरू कर देंगे। लेकिन अभी आपको क्या करना है, पहले सॉल्व कर लेना है कॉपी पर, और सॉल्व करने के बाद में आपको मैच कर लेना है, क्योंकि हमने यहाँ पर आप वीडियो को देख करके आप मैच कर सकते हैं। पहले आप कॉपी पे सॉल्व करें, फिर उसके बाद अपने एंट्री को मैच करें, कहीं हमने गलती तो नहीं की, उसके बाद में आप टैली पे एंट्री करें। क्योंकि ऐसा होता है, देखिए ट्रायल बैलेंस अगर मान लेते हैं आप घर पे एंट्री कर रहे हो, ट्रायल बैलेंस अगर आपका गलत हो गया, तो अगर आपका ट्रायल बैलेंस रिपोर्ट गलत आएगी तो उसमें फिर हम कुछ नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि अब हमें यहाँ से तो नहीं पता चलेगा कि आपके आपने कहाँ गलती की है, अब यहाँ से हम नहीं पता कर सकते ना। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि गलती नहीं होनी चाहिए, उसके लिए आपको एंट्री को सॉल्व करना है, और सॉल्व करने के बाद में आपको जो है एंट्री करनी है। और बाकी अगर फिर भी गलती हो जाती है तो उसे हम आपको कई सारे ऐसे ट्रिक्स बताएंगे जिससे आप गलती को पकड़ सकते हैं कि गलती हम कैसे पकड़ेंगे अगर गलत हो जाता है बाई चांस तो। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप जितना हम आपको बताते चलें उतना आप करते जाइए। तो यहाँ पर आपको ये सारी एंट्री कर लेनी है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, और अगली वीडियो में हम रिपोर्ट पहले देखेंगे अप्रैल मंथ की और उसके बाद में हम मई की एंट्री करना स्टार्ट करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.